किया आ रहा है everyone welcome to another video अगर आप University of Waikato या फिर Polytechnical College Wintek में आ रहे हैं तो आज की ये वीडियो आपके लिए ही है क्योंकि ये दोनों जो हैं वो दोनों के दोनों Hamilton में हैं तो आज की हमारी वीडियो जो है वो Hamilton के ऊपर है Hamilton के pros and cons and living expenses तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं अगर हमिल्टन की बात करें तो सिंगल के लिए आपको 120 plus rent mind में रखके आना पड़ेगा आपको सिंगल रूम मिल जाएगा Hamilton में per person for 120 dollars excluding everything and excluding grocery ठीक है और अगर आप उस रूम को किसी के साथ शेयर करते हो तो आपका रेंट वो कम हो सकता है तो अगर हम बात करें कपल कि अगर आप एस अपल आ रहे हैं husband wife आ रहे हैं तो आपको सिंगल रूम 250 plus मिलेगा इसमें बाकी चीज़ें नहीं है grocery वगेरा सिर्फ रूम की बात हम कर रहे हैं तो रूम आपको 250 प्लस पड़ेगा वेरास अगर आप पूरा घर लेना चाहते हो जो कि स्टार्टिंग में आपको जब आप न्यूजी लेंड आ रहे हो इंडिया से जो कि आपको मिलना थोड़ा सा मुश्किल है तो आपको दो बेड्रूम जो है वो 400 न्यूजी लेंड डॉलर तक का मिल सकता है 400 प्लस लेकिन इसी के साथ अगर आप हैमिल्टेन के आसपास के एरिये हैं जैसे केम्रीज वगिरे में चले जाओ तो वहां पर आपको और सस्ते मिल सकते हैं क्योंकि यह अराउंड 30 किलो के रेडियस के अंदर किसी भी सब्सक्राइब में घर लेते हैं तो आपको अप्रोक्सिमेटली 320 350 तक आपको तो बेड्रूम यूनेट या घर मिल जाएगा तो यह तो से कोस्ट ऑफ लिविंग इन हमिल्टन वाइकाटो और अब हम बात करते हैं प्रोज और कोंस जो कि ज़्यादा है क्योंकि आउकलेंट से लगा हुआ है तो यहां पर आउकलेंट की तरह ही काफी इंडियन कमुनिटीज अगर आप इंडिया से आ रहे हैं तो यह आपके लिए काफी अच्छी चीज हो सकती है और यहां पर जो है वह सारे फेस्टिबल जैसे कि आउकलेंड में में यहां पर करें तो वैदर जो है वह हमिल्टन का लिटल बिट कोल्ड है डिन ऑग्लैंड में जाधा थंड नहीं होती आज कंपेर तो हमिल्टन में ज्यादा ठंड होती है बट हाँ यहां पर जो रेन होती है तो अगर यहां पर आप बढ़ते जाएंगे वैसे वह सोते जाएंगा अगर आप केंपरीज वाली साइड जाते हैं तो आपको हमिल्टन से भी कम टेमपरेचर देखने को मिल सकते हैं जाएंगे वैसे वह सोते जाएंगे सब्सक्राइब अगर आप आते हैं तो आपको मंदेर मजजीद चर्च गुर्दवारा यहां पर सभी कुछ आपको मिल जाएगा एस कंपेर टो अगर देखे जाएं तो काफी सिटीज ऐसी हैं न्यूजी लेंड में जहां पर यह सारी चीज़े नहीं होती हैं तो अगर उस लिखा जाए तो हमिल्टन में आपको सब कुछ मिल जाएगा तो यह यह भी एक अच्छा प्रोज है यहां पर रहने के लिए और न्यूजी लेंड का सबसे पहला गुर्दवारा भी हमिल्टन में ही है तो अगर आप गुर्दवारे जाते हैं तो आप हमिल्टन में जागे न्यूजी लेंड का सबसे पहला गुर्दवारा भी देख सकते हैं और अगर आपको जॉब मिलती है I.T. लगएरह की ओफ लेंड में तो आप हमिल्टन से भी ट्रैवल करते हो तो यहाँ की जो ट्रेन चलती है हमिल्टन की वह पशकलन पफर यहां का जो मेंस हैं सारे मॉल्स कबहरा है तो वहां से जो ट्रेंज चलती है और वह जो सबसे पहला ट्रेंज स्टेशन आता है होग आप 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 नाइन्टी मिनट्स पापा गुरा में पहुंच आते हो अगर आप फर्दर सीटी आते हो तो आपको एनदर फॉर्टी-फाइब लगते हैं तो विच इस रहे रहे गुड़ ऑपर्चुनिटी फो पीपल लविंग इन हमिल्टन क्योंकि अगर आप जॉब कर रहे हो आउकलेंड में तो अगर आपको यहां कहीं भी अगर जॉब मिलती है आराउंड तो आप वहां पर जाके जॉब फाइंड कर सकते हैं और दूसरी जीज यह कि ज्यादा पूर नहीं है एक से देड़ घंटा आपको रोटरोगा का लगेगा और एक से देड़ घंटा आपको तो रंगा लगेगा और सेम जैसे कि बताया हमने आउकलेंड वह उतना ही लगब टाइम लगता है तो अगर आप यहां पे आते हैं तो सेंटर आपके लिए काफी सारी अ और लोगों को भी जाती है तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं कौन्स हैमिल्टन के बारे में तो हमारा नंबर वन पर है यह जो है स्मॉल सिटी है नोट लाइक आउकलेंड तो आउकलेंड में जैसे कि आपको पता है काफी सारी अपॉर्चनिटीज यह बड़ी सिटी होने क कारण कमर्शिल के अपिटल होने की कारण तो हमिल्टन इतनी अपॉर्चनिटीज ओकलेंड की तरह नहीं है यहां पर और कौन में अगर दूसरा पॉंट देखा जाए तो यह है कि अगर आप आपको घूमना फिरना पसंद है अगर आपको एक्टिवीटीज करना पसंद है तो आपके लिए क्वाइट डिस अपॉंटिंग हो सकता है हमिल्टन में रहना क्योंकि हमिल्टन में इतनी एक्टिवीडीज नहीं है करने के लिए देर आप अगर आप फन पार्क वगारा जाते हैं या फिर कुछ और अधर बड़ी अक्टिवीटीज करना जाते हैं तो हमिल्टन में यह चीज़े आपको नहीं मिलेंगा तो कॉंस में हमारा जो नमबर थी है वो यह है कि यहां पर इंडिन ग्रॉसरी थोड़ी सी महंगी है हाँ आप सोच रहोंगे छोटी सिटी है तो यहां पर सस्ती होनी चाहिए बट ऐसा नहीं है क्योंकि जो सारा कुछ है व अगर हम कुछ भी अगर अगर आप 10 kg का आटा खरीते हो वीड खरीते हो अगर वो अगलन में 20 टॉलर्स का है तो आपको हमिल्टन में 22 टॉलर्स का मिल सकता बट यहां थोड़ा सा ज्यादा ही होगा क्योंकि उसमें चार्जर जुड जुड जाते है उसको एक्सपोर्ट करन करेंगे और अगर आप कुछ और भी जानना चाहते हैं हमिल्टन के बारे में या यूनिवस्टी वाइकाटो या विंटेक के बारे में तो भी हमें कमेंट करके बताएए हम आपको और इंफोर्मिशन देने की कोशिश करेंगे कुछ चूट जाया अगर हमसे तो राइट तो सब्धन 25 राइट लिए ग्रमीशन देने तो या ऑखलेंद Óकलन तो राइट एफिर के लिए लोगषी पफी तो दूझ चूप्स क्र सकते यूों आप सी लोगषी सपी यह तो अपनी तो प्रियां ऑप कि अपका शुच यह सब्यों फिर तो सब्स सब्स कर सकते हो। और अगर आप ये वीडियो अब तक एंचोई कर रहे हो तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए अगर ने सब्सक्राइब नहीं किया है और एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ कि हमारा फेस्बुक पे भी ग्रुप है जो हमने स्पेशली स्टुडेंट्स की हल्प के लिए बनाया हुआ है तो आप चाहें तो वो भी जॉइन कर सकते हैं जाके और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए वीडियो अगर पसंद आय हो तो उसको लाइक कर दीजिए तब तक के लिए बाबाई सी यू नेक्स्ट वीडियो